नमस्ते और ओम शांति, आपको स्वागत है आपके दो सौ पचानवे दिन की ईश्वरीय वरदान में परमपिता परमात्मा आज हमें अपने लक्ष्य के बारे में सिखाते हैं और ये भी बताते हैं कि मेरे फरमान मतलब मेरे ऑर्डर्स को अगर तुम फॉलो करोगे तो तुम्हें रावण नहीं पकड़ेगा और तुम लक्ष्मण रेखा को क्रॉस नहीं कर पाओगे, बच जाओगे और तुम्हारा समय भी बच जाएगा। तो देखिए बाबा आज कहते क्या है इस वरदान में। बाबा कहते हैं, सदा फरमान के तिलक को धारण कर, फ़र्स्ट प्राइज लेने वाले फरमान वरदार भवा। कोई लड़ाई में भी जाते थे तो पहले तिलक लगाया तिलक लगाया जाता था। तिलक लगाते थे। क्यों तिलक लगाते थे? ये याद रहे कि मुझको एकाग्रता से कार्य करना है। एकाग्र किस चीज पे होना है, किस बात पे होना है कि मैं एक आत्मा हूं। तिलक हम यहाँ लगाते हैं क्योंकि आत्मा का बसने का स्थान यहाँ होता है। तो मैं एक आत्मा समझ करके कार्य करूंगा तो मेरे अंदर लोभ या अहंकार या घृणा या नफरत या ईर्ष्या नहीं उत्पन्न होगी। लेकिन मैंने अपने आप को जिस्म समझ के काम करना शुरू किया, जिसको हम बॉडी कॉन्शियस कहते हैं या देह अभिमान कहते हैं, तो मेरे अंदर सारा मेरापन आ जाएगा। शरीर मेरा, शरीर की चीजें मेरी, शरीर की प्राप्तियां उपलब्धियां मेरी, अहंकार आएगा, घृणा आएगी, औरों से ईर्ष्या होगी, उसके पास ज्यादा क्यों, मेरे पास कम क्यों। परमात्मा कहते हैं कम ज्यादा तो दुनिया के हिसाब से होता है, लेकिन तुम्हारे अंदर गुण कैसे हैं? तुम एक आत्मा समझ करके कर्म करो तो अपने लक्ष्य में रहोगी, लेकिन अगर तुमने अपने आप को शरीर समझ के कर्म किया तो तुम उस लक्ष्मण रेखा को पार कर जाओगे और कहाँ फंसोगे आप जानते ही हैं। देखिए बाबा कहते क्या आगे, बाबा कहते हैं जिन बच्चों के मस्तक पर फरमान बरदारी की स्मृति का तिलक लगा हुआ होता है, फरमान बरदारी मतलब कि परमात्मा के जो दिए हुए गाइडेंस है, एवरी डे जो हम मुरली में सुनते हैं कि बच्चे ऐसे मत करना ऐसे करना, वो क्यों देते हैं? क्योंकि परमात्मा चाहते हैं कि हम कभी भी मुरली को ना सुन करके कहीं गलत कर्म ना करना शुरू कर, करते हैं, जिस कारण से हमारे ऊपर बोझा और बढ़े, और बोझा बढ़ता है तो फिर वो महसूस कैसे होता है? शरीर में व्याधियों के द्वारा, बीमारियों के द्वारा। तो जब हम जितनी मुरली सुनते हैं उससे हम बचे रहते हैं बुरे कर्म करने से, और हम अपने पाप कर्मों से अपने आप को बचा करके फिर साफ होते रहते हैं, और उतनी हमारी शरीर की जो प्रॉब्लम्स हैं वो भी आस्ते आस्ते सॉल्व होती जाती हैं, तो बीमारियां कम पड़ती हैं। फिर बाबा कहते हैं एक संकल्प भी फरमान के बिना नहीं करते, उन्हें फर्स्ट प्राइज प्राप्त होती है। तो परमात्मा भी फर्स्ट प्राइज देते हैं, स्कूल में तो मिलता ही मिलता है ना फर्स्ट प्राइज, लेकिन यहाँ पे आध्यात्मिक फर्स्ट प्राइज मिलता है, और देने वाला कौन है? स्वयं प्रिंसिपल, एक्टर, डायरेक्टर, प्रोड्यूसर, परमपिता परमात्मा इस नाटक का। क्योंकि हमारी एक्टिंग अच्छी हुई तो फिर प्राइज तो मिलना ही है। तो परमात्मा कहते हैं जैसे सीता को लकीर के अंदर बैठने का फरमान था, राम, यहाँ पे हमारे राम कौन है? परमपिता परमात्मा। वो एक स्टोरी है जिसको कि परमपिता परमात्मा से रिलेट करें अगर आप, तो आप समझ पाएंगे। तो रामचंद्र जी नहीं, रामा, परमात्मा ने भी लक्ष्य दिया था कि हे सीता, तुम इस लक्ष्मण रेखा को क्रॉस नहीं करोगे। तुम्हारा लक्ष्य है कि तुम बिल्कुल ही मेरे अनुसार सोचो कि ये मेरे अनुसार चलोगी। नहीं तो अगर तुमने उससे, उस साइड क्रॉस किया तो फिर क्या हो जाएगा? तुम पकड़े जाओगे। और पकड़ने वाला कौन होगा? स्वयं रावण, शैतान। मतलब शैतानी संकल्प, रावण वाले संकल्प हमारे अंदर चलने शुरू हो जाएँगे। अगर हम लक्ष्य को नहीं देखेंगे कि हमें पवित्र बनना है, हमें अच्छा बनना है, एक अच्छा इंसान बनना है और एक अच्छी आत्मा बनना है, वो लक्ष्य से अगर हम हट गए तो हम बुराइयों की तरफ़ चलना शुरू कर देंगे। तो वो लक्ष्मण रेखा क्रॉस नहीं करना है। फिर परमात्मा कहते हैं, जैसे सीता को लकीर के अंदर बैठने का फरमान था, ऐसे हर कदम उठाते हुए, हर संकल्प करते हुए, कदम तो तभी उठेंगे ना जब हम संकल्प करेंगे। पहले सोच आती है, फिर कर्म होता है शरीर के द्वारा। तो इसलिए सोचने वाली आत्मा, कर्म करने वाली आत्मा, शरीर को चलाने वाली आत्मा आत्मा निकल जाए तो शरीर भी बंद हो जाता है चलना। तो कर्म कौन कर रहा है बैठ करके शरीर के अंदर? हम आत्माएँ कर रही हैं और इस शरीर के द्वारा करवा रही हैं कर्म। लेकिन आज फोकस ज़्यादा शरीर के ऊपर होता है और आत्मा के ऊपर नहीं होता, जिस कारण से हम पाप कर्म कर बैठते हैं हमेशा। तो बाबा कहते हैं, फरमान की लकीर के अंदर रहते रहो तो सदा सेफ़ रहेंगे। सेफ़ किससे रहेंगे? गलत कर्म करने से। कोई भी प्रकार के रावण के संस्कार, चाहे रावण करो, कहो, चाहे सेटन कहो, चाहे शैतान कहो, है ना? कई धर्मों में कहते हैं कि एक साइड में शैतान बैठा हुआ है और एक साइड में फरिश्ते बैठे हुए हैं। वो एक साइड नहीं होगी, वो हमारी सोच है। एक तरफ़ हम पवित्र सोचते हैं, सफ़ेद, एक तरफ़ हम काला सोचते हैं। तो या तो आप कहें फरिश्ता और एक जगह कहें आप शैतान काला तो परमात्मा कहते हैं वो हमारे अंदर ही संकल्प होते हैं। तो वो लक्ष्मण रेखा एक बहुत ही महीन लक्ष्मण रेखा है। अच्छा पॉजिटिव सोच सकते हो और एक सेकंड के अंदर नेगेटिव इम्प्योर सोच सकते हो किसी के बारे में। तो वो लक्ष्मण रेखा को आपने क्रॉस कर दिया संकल्पों में। परमात्मा चाहते हैं वो लक्ष्मण रेखा में क्रॉस ना करें, क्योंकि संकल्प भी कर्म है। यस, परमात्मा कहते हैं संकल्प भी सबसे पहला कर्म है। अगर संकल्प में ही मैल है, अगर बीज के अंदर ही प्रॉब्लम है, तो फिर पेड़ कैसे निकलेगा और फल कैसे होंगे उसके? तो इसलिए संकल्पों को शुद्ध करना ये हम ब्रह्मा कुमारी में सीखते हैं, तभी हम MEDITATION करते हैं। और MEDITATION करने के लिए तो हमें तो ज्ञान तो चाहिए, इसलिए हम हर दिन की आध्यात्मिक क्लास जिसको मुरली कहते हैं वो हम सुनते हैं, ताकि बीज तो अच्छा बने ना। तो वो मुरली क्लास के एक एक पॉइंट्स के हम बीज हैं हमारे मन के लिए। तो वो अगर बीज नहीं डालेंगे मन के अंदर तो फिर किस प्रकार के पेड़ निकलेंगे? जो पुराने संस्कार हैं, पुरानी आदतें हैं, पुराने सोच है, उसी के तो बीज निकलेंगे ना। तो फिर वहाँ पे जंगल कांटों का बन जाएगा, नहीं तो फूलों का बगीचा होगा। तो अगर मुरली सुनेंगे तो फूलों का बगीचा बनेगा, अगर नहीं सुनेंगे तो बाकी सारे कांटों का जंगल और उतनी ही उलझने, उतनी ही प्रॉब्लम और उतने ही हमारे शरीर में व्याधियाँ। फिर परमात्मा कहते हैं रावण के संस्कार वार नहीं करेंगे और समय भी व्यर्थ नहीं जाएगा। समय किसमें व्यर्थ जाता है? उसने ऐसे किया, उसने ऐसे बोल दिया मेरे बारे में, उसको मैं सबक सिखाऊँगा या सबक सिखाऊँगी, उसने ऐसे मेरे साथ में कैसे कर दिया, उसको तो ऐसे नहीं करना चाहिए था, मेरे को जगह मिलनी चाहिए थी, उसको नहीं जगह मिलनी चाहिए थी। तो ये सारे संकल्प हैं, मतलब कि आपने लक्ष्मण रेखा को क्रॉस कर दिया है।
तो क्यों क्रॉस किया? क्योंकि हमने परमात्मा की जो फरमान है, हर दिन जो मिलता है हमें स्पिरिचुअल गाइडेंस उसको हमने जाना नहीं, पहचाना नहीं और सुना नहीं। तो वो स्पिरिचुअल गाइडेंस क्या है, वो तो आप सेवन डेज़ का जब कोर्स करेंगे तब आपको समझ आएगी। क्योंकि कुछ समझने के लिए पहले तो के जी क्लास नर्सरी क्लास से तो स्टार्ट करना पड़ता है ना। तो सेवन डे कोर्स आपका क्या है, वो के जी और नर्सरी है क्लास आपकी। फिर जाकर के आप एडवांस क्लासेस में आगे बढ़ते जाएँगे। तो आपका दिन शुभ हो, आप जाकर के ज़रूर ब्रह्मा कुमारी सेंटर पर जाकर के कोर्स ज़रूर करें अपने भले के लिए। मेरे को तो कुछ मिलने नहीं वाला इस चीज़ से, ना धन मिलेगा ना कुछ मिलेगा। बस एक चीज़ का, इस चीज़ की खुशी होगी कि आपने अपना जीवन सुधारा। तो इसके साथ आपका दिन शुभ हो। ओम शांति।